नमस्कार। क्या आपको पता है इंसान की प्रगति कब रुक जाती है? आपने देखा होगा जब इंसान जल्दी जल्दी तरक्की करता है, बहुत आगे बढ़ता है, लेकिन अचानक उसकी तरक्की रुक जाती है। वो है, वो जहाँ रहता है वहीं रह जाता है, वो आगे नहीं बढ़ पाता है। क्यों? आखिर ऐसे लोगों की तरक्की क्यों रुक जाती है? आखिर वो प्रगति के पथ पर बढ़ते जाते हैं, लेकिन वहाँ पर एक जगह स्थिर क्यों हो जाते हैं? सिर्फ एक कारण से, उनके मन में अगर अहंकार आ जाए ना तो इंसान की प्रगति रुक जाती है। जीवन में कभी भी अगर आप अपनी प्रगति और बढ़ाना चाहते हो, आप और आगे बढ़ना चाहते हो, तो कभी भी अपनी मन में अहंकार मत लाना। जिस इंसान ने अहंकार कर दिया वो उस इंसान की प्रगति समझ लो रुक गई, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ा। एक छोटी सी कहानी है, मैं bataunga ki kaise इंसान के अंदर ahankar आते ही उसकी प्रगति रुक जाती है। एक शिल्पकार था, वो मूर्तियां बनाता था, मूर्तियां बाजार में बेचता था। उसकी मूर्तियों का मूल्य दो रुपए से पांच रुपए के बीच में मिलता था। जब उसका बेटा समझदार हुआ तो उस बेटे को उसने मूर्तियां बनाना सिखाना शुरू किया। धीरे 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 वो भी, उसका बेटा भी मूर्तियां बाजार में ले जाता और बेचता। उसके पिताजी की मूर्तियां तीन से पाँच रुपए में बिकती और उसकी मूर्ति एक आना, दो आना, तीन आना में बिक-, बिकती। धीरे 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 और वो शिल्पकार अपने बेटे को और सिखाता गया और मजबूत करता गया, और बेटा भी मतलब दिमाग से तेज था, वो धीरे धीरे सीखता गया। धीरे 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 बेटे की मूर्ति भी एक रुपये दो रुपये में बिकने लगी। फिर भी शिल्पकार अपने बेटे को और सिखाता रहता और कहीं पे भी गलती करता तो डांटता रहता। धीरे धीरे एक समय ऐसा आया कि उस शिल्पकार की मूर्ति तो पाँच, एक से पाँच रुपए के बीच में बिकने लगी, लेकिन उसके बेटे की मूर्ति दस से पंद्रह रुपए के बीच में बिकने लगी। फिर और वापस उस शिल्पकार ने अपने बेटे को वापस सिखाना शुरू किया और हर जगह जगह टोकते रहते कि ऐसे मूर्ति बनानी, ऐसे करनी। एक दिन उन, उसका बेटा झुंझला गया और अपने पिताजी से कहने लगा, पिताजी मैं आपसे बेहतर शिल्पकार हूँ, आपकी मूर्ति तो सिर्फ एक रुपये से पाँच रुपये में बिकती है, मेरी मूर्ति तो पंद्रह से बीस रुपये के बीच में बिकती है, तो आप मुझे क्या सिखाओगे? जब यह बात कहते ही और शिल्पकार ने कह दिया कि बेटा अब तेरे अंदर ahankar आ गया है, अब तू जीवन में कभी आगे बढ़ नहीं पाएगा। तो उस शिल्पकार के बेटे ने उस शिल्पकार से पूछा, पिताजी ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि ऐसा इसलिए कि आज मैं इस जगह इसी कारण हूँ क्योंकि मैंने ज़िंदगी में सीखना बंद कर दिया और मुझे भी अपने आप में ahankar आ चुका, आ गया था कि नहीं यार मेरी मूर्ति भी सबसे बेस्ट है और आज मैं एक रुपये से पाँच रुपये के बीच में ही मूर्तियाँ बेचता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे ahankar आ गया था और मुझने सीखना बंद कर दिया था।
एक बात जीवन में ध्यान रखना, अगर तूने भी जीवन में सीखना बंद कर दिया और अपने आप में अहंकार लेके आ गया तो तू ये पाँच रुपये, दस रुपये और पंद्रह रुपये से कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। अगर तुझे आगे बढ़ना है, अगर कुछ तुझे करना है तो हमेशा सीखते रहना और कभी अपने आप में अहंकार मत लाना कि मैं सर्वश्रेष्ठ हूँ और मुझसे बेहतर कोई नहीं। तो इस शिल्पकार की कहानी से आप सीख सकते हो कि जीवन में जब भी आपके जीवन में अहंकार आया, जब भी आपने अपने आप को दूसरों से सर्वश्रेष्ठ पाया, तो समझ लेना आपकी प्रगति रुक गई। कभी भी अपने अंदर अहंकार मत लाना, बस हमेशा लोगों से सीखते रहना। ध्यान रखना कि हर इंसान परफेक्ट नहीं होता है, हर इंसान किसी दूसरे इंसान से सीखता ही रहता है। इसलिए जीवन में सीखना चाहते हो तो कभी भी अहंकार मत करना।